कलरी पयत्टू कहते हैं ये विश्व के सबसे पुराने मार्शलाथ पॉम्ज में से एक है जिस निकेरल में करीब पाँच हसार साल पहले जन्म लिया और जानते हैं इस प्राचीन कला से एक बेहत दिल्चस्प कहानी जुड़ी हुई है प्राचीन लोग कधाओं के अनुसार जब विश्रू के छठे अफ्तार परशुराम ने अपनी कुलहाडी को अरब सागर में फेका तो उसमें से धर्ती का एक टुकड़ा उबरा क्यरला इस धर्ती की रक्षा के लिए उन्होंने 21 शिश्यों को कलरी पयत्व की ट्रेनिंग दी यही नहीं इसे सिखाने के लिए चौसत गुरु कुल भी स्थापित किये कलरी का मतलब होता है रणभूमी और कलरी पयत्व असल में एक प्राचीन युद्ध कला है डिजाइंट फॉर एंशन्ट बातल फिल्द्द इसमें कॉम्बाट और डिफेंस टेकनीक्स तो हैं ही साथ ही हैं हधियार, योगा और हीलिंग टेकनीक्स का बेमिसाल मिश्रा शायद इसे लिए इसे मदर ओव आल मार्शलाद भी कहा जाता है कहते हैं हमारे शरीर में 64 बाइटल पॉइंट्स हैं जिन्हें मर्म पॉइंट्स कहते हैं इन बाइटल पॉइंट्स में लाइफ फॉस एनरजी यानी जीवन शक्ती की ऊर्जा बसती है कलरी में इनहीं पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए अटाक और डिफेंट करना सिखाया जाता है इसकला में महारत हासल करने के लिए पार करने होते हैं शार पड़ाओ मेय पयत्तू शरीर और दिमाग को शक्ती प्रदान करने वाली ट्रेनेंग कोलतारी पयत्तू लकडी के हत्यारों से ट्रेनेंग अनंतारी पयत्तू धारदार हत्यारों से ट्रेनेंग और वेरुमकाय यानी हाथों से लड़ने की कला और हर पड़ाओ को पार करने में students को एक साल से भी ज्यादा वक्त लगता है और आप आते हैं सबसे हैरान कर देने वाली बात पर ये जो आप Bruce Lee और Kung Fu की दीवाने हैं ना कहते हैं इसका जन्म कलरी पयट्टू से ही हुआ है कहा जाता है करीब 5th century BC में दक्षन भारत के कलरी योध्धा प्रिंस बुद्धी धर्म चाइना गए थे और वहाँ इन ही की सिखाई एक्सेसाइजस ने आगे चलकर Kung Fu की नीव रखी कलरी सिर्फ योध्धा कला नहीं है साथ ही ये केरल की दूसरी कलाओं की फ्रेरणा भी है और कहीं मिलेगी कैसी आचंबित करने वाली कलाओ It happens only in India